आप देख रहे हैं Khatpat News.
नमस्कार, Khatpat News में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अपूर्वा सिंह। छत्तीसगढ़ में आज स्कूल खोल दिए गए हैं। करीब तेरह महीने के बाद स्कूल अनलॉक हो चुके हैं। सभी स्कूल 2020 मार्च से बंद थे। बता दें कि शिक्षा विभाग ने कबीरधाम में स्थित प्राइमरी की 950 स्कूल और मिडिल के पचासी स्कूलों को भी खोलने की सहमति दे दी है।
हाई और हायर सेकेंडरी स्कूल को पहले खोला जाएगा। वह एक एक वक्त में पचास फीसदी बच्चे स्कूल आएंगे। इसी के साथ बाकी बच्चों को दूसरे दिन बुलाया जाएगा। बच्चों को स्कूल भेजना है या नहीं, इसका निर्णय स्वयं पालक ले सकते हैं। यदि वो चाहते हैं कि उनके बच्चे स्कूल ना जाए तो उन्हें ऑनलाइन पढ़ाई कराई जाएगी। बच्चे स्कूल आते हैं तो कोरोना गाइडलाइन के नियमों का पालन करते हुए पढ़ाई कराई जाएगी। स्कूल खुलते ही अच्छी खबर निकलकर सामने आई है, जहां पर जिले में प्राइमरी के 950 और मिडिल के पचासी स्कूलों को खोला गया। डीईओ राकेश पांडे ने पुष्टि करते हुए बताया कि शाला विकास समिति, ग्राम सरपंच, ग्राम समिति व पालकों ने मिलकर यह निर्णय लिया है। जिले में फिलहाल छिहत्तर हाई स्कूल और पचहत्तर हायर सेकेंडरी स्कूलों को खोला जाएगा। इसकी तैयारी भी कर ली गई है। बता दें कि हाई व हायर सेकेंडरी स्कूलों की साफ सफाई व सैनिटाइजेशन हो चुकी है। दावा किया जा रहा है कि सभी शिक्षकों ने कोविड टीके भी लगवा लिए हैं। इधर बच्चों में भी स्कूल आने को लेकर उत्साह है। शिक्षा विभाग की गाइडलाइन के अनुसार जिले में सभी निजी और शासकीय स्कूलों में कक्षा दसवीं और बारहवीं की कक्षाएं आज से शुरू हो चुकी हैं। शाला विकास समिति, ग्राम समिति व पालकों की समिति से पहली से पांचवीं और कक्षा आठवीं की क्लास लगेगी। कुल दर्ज संख्या के आधे बच्चे एक दिन में पढ़ाई करने स्कूल आएंगे, शेष पचास फीसदी बच्चे दूसरे दिन बुलाएंगे। यदि किसी बच्चे को सर्दी, खांसी, बुखार होगा तो उसे कक्षा में नहीं बैठाया जाएगा। स्कूल आने की अनिवार्यता नहीं है। पालक या बच्चे चाहे तो ऑनलाइन क्लास में भी पढ़ाई कर सकेंगे। इसे लेकर सतर्कता बरती जाएगी।
व्यवस्था हो, पढ़ाई ठीक ठाक हो और जो गाइडलाइन जो जारी किया गया है उसका पालन हो।
Bureau report, Khatpat news, Raipur.